Amit Shah ji माननीय गृह मंत्री हैं भारत सरकार के और पाँच बार नहीं पचास बार भी उनको आने का हक है, लेकिन आएँ तो कुछ ऐसी बातें नहीं करें जिससे सांप्रदायिक उन्माद फैले, जातीय उन्माद फैले। बकरीद के मौके पर आज आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि उनकी मंशा समझ में आ रही है लोगों को, तो वैसे मंशा को उजागर करने का ही एक उनका कार्यक्रम रह गया है। जो बैठक हुई उस बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी के सारे नेताओं में, इवन नरेंद्र मोदी जी से तक ये बेचैनी बढ़ गई है। अमित शाह जी आएंगे, अपनी बात कह करके जाएंगे, लोगों पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है। बीजेपी के विरुद्ध में जितनी पार्टियां हैं करीब करीब सभी विपक्ष पार्टी लोग गोलबंद हो रहे हैं और उनके जो भी उम्मीदवार रहेंगे, चाहे lalan singh जी हो चाहे कोई अन्य सिंह जी हो, और उम्मीदवार कौन है तो वो तो समय बताएगा। बिहार को केंद्र बिंदु माना जा रहा है, बिहार से ही राजनीति की बिल्कुल डर रहे हैं।
परिवर्तन से डर रहे हैं,
घबराहट बीजेपी के अंदर है, घबराहट है अपोजिशन के लोगों में नहीं है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। देखिए, विपक्षी एकता के बैठक के बाद आज अमित शाह का पहली बार बिहार में आगमन हो रहा है और वो भी जदयू अध्यक्ष के इलाके में, यानी कि Munger में आ रहे हैं। Munger के लखीसराय जगह में आज अमित शाह पहुंच रहे हैं और करीबन अब नीतीश कुमार के बीजेपी से अलग होने के बाद, महागठबंधन के साथ में जाने के बाद करीबन 10 महीने हो रहे हैं और पांचवा यह ऐसी ऐसी रैलियां जो है वो अमित शाह की यहाँ पर हो रही है। क्या कुछ कहेंगे, थोड़ा सा हम जान लेते हैं। आज हमारे साथ RJD के ही एमएलसी रामबली जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, रामबली चंद्रवंशी जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सर, आसंग ये लगाई जा रही है, सोचा जा ये जा रहा है कि विपक्षी एकजुटता पर बड़ा हमला करने वाले हैं ये अमित शाह।
देखिए, अमित शाह जी माननीय गृह मंत्री हैं भारत सरकार के और पाँच बार नहीं पचास बार भी उनको आने का हक है, लेकिन आएँ तो कुछ ऐसी बातें नहीं करें जिससे सांप्रदायिक उन्माद फैले, जातीय उन्माद फैले।
हम्म,
वहाँ पर हम लोग को चिंता होती है। और आप समझ सकते हैं कि भारत के संविधान में धर्मनिरपेक्षता का बड़ा ही महत्व है।
हम्म,
तो आज भारत के संविधान में जब एक कौम का इतना बड़ा आज त्यौहार है, हिंदुस्तान में बकरीद जो है, और बकरीद के मौके पर आज आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि उनकी मंशा समझ में आ रही है लोगों को, तो वैसे मंशा को उजागर करने का ही एक उनका कार्यक्रम रह गया है। भारतीय जनता पार्टी सिर्फ सांप्रदायिकता को फैला करके वोट लेना चाहती है। पटना में जो विपक्षी एकता की बात हुई और जो बैठक हुई, उस बैठक के बाद भारतीय जनता पार्टी के सारे नेताओं में, इवन नरेंद्र मोदी जी से तक ये बेचैनी बढ़ गई है। और उस बेचैनी के फलस्वरूप ये लोग बिहार को कंसंट्रेट कर रहे हैं कि बिहार एक ऐसी भूमि है जहां से पूरे देश में एक संवाद जा रहा है और विपक्षी एकता का संवाद जा रहा है और सारे लोगों ने एक स्वर मिलाया, स्वर में स्वर मिला करके बीजेपी के खिलाफ में उम्मीदवारी देने की बात की।
हम्म, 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 हम्म,
इसलिए अपेक्षा जो अमित शाह से जो थी वही आज है, दिखाई पड़ रहा है।
सर, बड़ी बात ये भी कही जा रही है कि भाई जदयू के इलाके में अमित शाह आ रहे हैं, बकरीद के दिन आ रहे हैं, और वहाँ के जो जदयू के जो अध्यक्ष हैं भाई उनका यह इलाका है, वहाँ के वो सांसद हैं lalan singh का, और जब lalan singh वहाँ पर सांसद बने थे उस समय बीजेपी से गठबंधन था उन लोगों का।
हाँ, ये बात सही है कि जिस समय सांसद की चुनाव लड़ रहे थे उस समय तो बीजेपी और जनता दल यू का गठबंधन था ही और उससे जीते थे, लेकिन आज के परिवेश में जनता दल यू और उसके नेता आदरणीय नीतीश कुमार जी की अगुवाई में विपक्ष की बहुत बड़ी गठबंधन हुई है और उस गठबंधन पर प्रहार करना तो अमित शाह और भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य होगा ही। और उस लक्ष्य के नाते अगर लखीसराय में आ रहे हैं तो उसे थोड़ी भी घबराहट लोगों में, खास करके हम लोगों में या संविधान पसंद लोगों में, शांति पसंद लोगों में, सेकुलर की में विश्वास करने वाले लोगों में कहीं भी कोई घबराहट या कोई तिलमिलाहट नहीं है। अमित शाह जी आएंगे, अपनी बात कह करके जाएंगे, लोगों पर कोई असर पड़ने वाला नहीं है।
ये नहीं है कि आगे आने वाला जो लोकसभा का चुनाव है उसमें ऐसा ना हो कि lalan singh को सबसे ज़्यादा असर पड़ जाए।
नहीं नहीं, lalan singh कोई व्यक्ति विशेष की बात नहीं हो रही है ना, बात हो रही है कि
भाई पार्टी की ही बात हो रही है। अगर पार्टी का कोई भी एक बंदा अगर जाता है और बीजेपी की वहां पर ये होती है तो हार तो नीतीश कुमार की ही होगी।
नहीं, बीजेपी के विरुद्ध में जितनी पार्टियां हैं करीब करीब सभी विपक्ष पार्टी लोग गोलबंद हो रहे हैं और उनके जो भी उम्मीदवार रहेंगे, चाहे lalan singh जी हो चाहे कोई अन्य सिंह जी हो, और उम्मीदवार कौन है तो वो तो समय बताएगा, लेकिन अभी बीजेपी के खिलाफ में सारे लोग गोलबंद हो रहे हैं और भी उसी का नतीजा है कि बीजेपी भी चुनावी दस्तक देख करके, चुनावी साल देख करके वह सब पार्टियों के विरुद्ध अपनी प्रचार अभियान में आ रही है।
सर, एक और सवाल है कि जिस तरह से लगता है कि अमित शाह इसे केंद्र बना लिए हैं, भाई बार बार बिहार में ही आना, इस तरह की रैलियां करना, क्या जता रहा है? क्या मतलब डर गए हैं ये लोग, या क्या है कि टारगेट है कि भाई नीतीश कुमार से ही सबसे ज़्यादा?
देखिए, बिहार की भूमि तो परिवर्तन की भूमि रही है।
हम्म,
आप आज़ादी के पहले ही बात करें तो गांधी जी ने ही बिहार को क्यों चुना था और बिहार में चंपारण से ही हुआ था।
अच्छा।
उस समय अगर चौहत्तर की बात करें तो जेपी ने ही बिहार से ही शंखनाद किया था, तो पूरे देश में आपातकाल ख़त्म हुआ, आपातकाल आया था और इंदिरा गांधी की तानाशाही हुकूमत ख़त्म हुई थी। और आज भी भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से देश में फैला दिया है अपना शासन, लगता है कि अघोषित आपातकाल से हम लोग गुजर रहे हैं।
हम्म,
वैसी परिस्थिति में अगर कोई बोलता है भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता के विरुद्ध या सरकार के विरुद्ध, तो उस पर ईडी का या सीबीआई का या और भी तरह तरह के जो संवैधानिक संस्थाएं हैं उनका हथकंडा चलता है।
हम्म, हम्म,
तो वैसी हालात में पुनः एक इमरजेंसी से भी खराब स्थिति हो गई है और इसी का परिणाम है कि सारे विपक्ष के लोग बिहार से एक संदेश गया और बिहार में सारे नेता की जगह पर बैठ करके स्वर में स्वर मिला करके बीजेपी को उखाड़ फेंकने का संकल्प लिया है।
हम्म। इसीलिए अमित शाह यहीं पर पहुंच रहे हैं,
हाँ, स्वाभाविक है, इसलिए बिहार को केंद्र बिंदु माना जा रहा है। बिहार से ही राजनीति की दूर बिल्कुल डर रहे हैं।
परिवर्तन से डर रहे हैं।
घबराहट बीजेपी के अंदर है, घबराहट है अपोजिशन के लोगों में नहीं है। अपोजिशन के लोगों को खोना क्या है?
हम्म,
अपोजिशन के लोग तो आज तबाह है। और बीजेपी का जो प्रतिशत मत है और ये जो पार्टियां जो देख रहे हैं उन लोगों का अगर जोड़ के देखेंगे तो निश्चित रूप से उनसे बहुत आगे होंगे और सरकार निश्चित रूप से बीजेपी की अगला 2024 में नहीं बनेगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, 2024 यानी कि लोकसभा का चुनाव आने वाला है और चुनाव से पहले अमित शाह का इस तरह की रैली करना, करीबन 10 महीने में 5 ऐसी रैलियां हैं जो अमित शाह कर रहे हैं और आज बकरीद का दिन है और बकरीद के दिन उस जगह पे जाना क्या संदेश देना चाहते हैं, जैसा कि रामबली जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और जैसा कि रामबली जी कह रहे हैं कि भाई आज के दिन ही यह चुनना, वहाँ पर आना, कहीं ना कहीं वो जनता में अफवाह फैलाएंगे और अफवाह करके वह राजनीति जो करने वाले हैं वो सही नहीं है और कहीं ना कहीं बीजेपी जो है वो डर गई है, घबरा गई है, जिस तरह से जो आगाज़ किया जा रहा है बिहार की धरती से परिवर्तन का, और इस परिवर्तन से वो डर रहे हैं। चलिए, अमित शाह की रैली होगी और फिर हम सुनाएंगे आपको वो क्या कुछ वहाँ पर जनसंवाद किए। तब तक के लिए बने रहें आप Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।